नमस्कार, स्वागत है आप सभी का SIKSHA CITY के यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज का यह जो वीडियो है हमारा पूरी तरह से छत्रपति शिवाजी महाराज पे आधारित है, क्योंकि आज ही के दिन यानी कि आज है 19 फरवरी का दिन और आज ही के दिन यानी कि 19 फरवरी के दिन ही छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। तो इस वीडियो में हम देखेंगे कि छत्रपति शिवाजी महाराज से रिलेटेड कौन-कौन से इम्पोर्टेंट प्रश्न हैं जो एग्जाम्स में अब तक पूछे गए हैं। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा, ये वीडियो आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकता है। तो ये वीडियो को स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न हमारा है, छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म कब हुआ था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म कब हुआ था? तो 19 फरवरी 1627 को। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है, यानी कि आज यानी 19 फरवरी के दिन ही छत्रपति शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। तो आप याद रखिएगा 19 फरवरी 1627 को। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, <clears throat> शिवाजी महाराज का जन्म कहाँ पर हुआ था? सुपर इंपॉर्टेंट। तो शिवाजी महाराज का जो जन्म हुआ था यह हुआ था शिवनेर दुर्ग जुन्नार में। कहाँ? तो शिवनेर दुर्ग एक है जुन्नार में, यहीं पे शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। तो ऑप्शन ए हमारा बिल्कुल सही है, शिवनेर दुर्ग जुन्नार में शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, शिवाजी महाराज के माता का क्या नाम था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो छत्रपति शिवाजी महाराज की माता का क्या नाम था? तो जीजाबाई, यानी ऑप्शन ए इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। छत्रपति शिवाजी महाराज की माता का क्या नाम था? तो जीजाबाई। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, छत्रपति शिवाजी महाराज के पिताजी का क्या नाम था? तो छत्रपति शिवाजी महाराज के पिताजी का क्या नाम था? तो इनके पिताजी का नाम था शाहजी, यानी ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। छत्रपति शिवाजी के पिताजी का नाम था शाहजी तथा इनकी माता का नाम था जीजाबाई। दोस्तों ये सभी प्रश्न इस प्रीवियस ईयर के एग्जाम्स में लगातार पूछे गए हैं, जिनको इस वीडियो में सम्मिलित किया गया है। तो इस वीडियो का बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, छत्रपति शिवाजी महाराज के गुरु का क्या नाम था? ये भी कई बार एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। तो छत्रपति शिवाजी महाराज के गुरु का क्या नाम था? तो छत्रपति शिवाजी महाराज के गुरु का नाम था रामदास, यानी ऑप्शन बी इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। छत्रपति शिवाजी महाराज के गुरु का क्या नाम था? तो इनके गुरु का नाम था रामदास। तो आपको छत्रपति शिवाजी महाराज से रिलेटेड चार पॉइंट याद रखने हैं। सबसे पहले इनका जन्म कब हुआ था? तो 19 फरवरी सोलह सौ सत्ताईस ईस्वी को। कहाँ पर हुआ था? तो शिवनेर दुर्ग राजस्थान, सॉरी शिवनेर दुर्ग जुन्नार में। कहाँ? तो शिवनेर दुर्ग जुन्नार में शिवाजी महाराज का जन्म हुआ था। तथा इनके पिताजी का क्या नाम था? तो इनके पिताजी का नाम था शाह जी। क्या नाम था? तो आप याद रखिएगा इनके पिताजी का नाम था शाह जी, इनके माताजी का नाम था जीजाबाई और इनके गुरुजी का क्या नाम मैंने आपको बताया तो रामदास। तो ये पाँच पॉइंट हैं जो आप दिमाग में रखिएगा, ये कई बार एग्जाम में पूछे गए हैं। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक कब हुआ था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो शिवाजी का, शिवाजी महाराज का जो राज्याभिषेक हुआ था यह हुआ था सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में। तो ऑप्शन जो इसका बी है हमारा बिल्कुल सही है, सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक हुआ था। तो आप इसे याद रखिएगा। तथा इनका जो राज्याभिषेक था यह हुआ था रायगढ़ में। कहाँ? तो इनका राज्याभिषेक कहाँ हुआ था? तो इनका राज्याभिषेक जो था यह हुआ था रायगढ़ में, रायगढ़ में। तथा किसने करवाया था? तो वाराणसी के जो प्रसिद्ध विद्वान थे श्री गंगा भट्ट, आप याद देखिएगा वाराणसी के एक प्रसिद्ध विद्वान थे जिनका नाम था गंगा भट्ट, इन्हीं ने छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक करवाया था। तो आप इसे याद रखिएगा सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी में छत्रपति शिवाजी महाराज का जो राज्याभिषेक था वह रायगढ़ में हुआ था। तथा इनका जो राज्याभिषेक है वह किसने करवाया था? तो वाराणसी यानी कि बनारस के जो प्रसिद्ध विद्वान थे श्री गंगा भट्ट, इन्होंने ही छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्याभिषेक करवाया था। तो आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, शिवाजी महाराज ने बीजापुर के सेना नायक अफजल खां को बहादुरी से कब मारा था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न, ये लगभग 20 से 25 बार एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। तो छत्रपति शिवाजी महाराज ने बीजापुर के सेना नायक अफजल को कब मारा था बहादुरी से? तो इस प्रश्न का राइट आंसर है सोलह सौ उनसठ ईस्वी में, यानी ऑप्शन जो बी है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। सोलह सौ उनसठ ईस्वी में छत्रपति शिवाजी महाराज ने बहादुरी के साथ बीजापुर के सेना नायक अफजल खां को मारा था। तो ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, शिवाजी महाराज ने निम्न में से कौन सी उपाधि धारण की थी? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो शिवाजी महाराज के द्वारा दो उपाधियाँ धारण की गई थी, पहली हो गई हैंडव धर्मोद्धारक और दूसरी छत्री कुलावंतस, यानी ऑप्शन सी इसका बिल्कुल से उपयुक्त दोनों, हैंडव धर्मोद्धारक और छत्री कुलवंतस, ये दो उपाधियाँ धारण की गई थी किसके द्वारा? तो छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा। तो इस प्रश्न का ऑप्शन सी हमारा बिल्कुल सही है, उपयुक्त दोनों। अगला प्रश्न हमारा है, शिवाजी महाराज द्वारा गठित आठ मंत्रियों की परिषद को क्या कहा जाता था? ये भी सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न है। तो छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा दो जो आठ मंत्रियों की परिषद गठित की गई थी, इस परिषद को कहा जाता था अष्ट प्रधान। तो आप इसे याद रखिएगा, छत्रपति शिवाजी महाराज के द्वारा गठित आठ मंत्रियों की परिषद को अष्ट प्रधान कहा जाता था। इनमें से आठ मंत्री कौन-कौन से थे मैं आपको बता रहा हूं, आप नोट डाउन कर लीजिएगा, इनसे भी लगातार एग्जाम में प्रश्न पूछा गया है। तो इन अष्ट प्रधान में पहले नंबर पे था पेशवा। कौन था? तो इन अष्ट प्रधान में पहले नंबर पे पेशवा था। तथा पेशवा का काम क्या होता था? संपूर्ण प्रशासन का पर्यवेक्षण और निरीक्षण करना। आप याद रखिएगा, इस अष्ट प्रधान में सबसे नंबर एक पे पेशवा होते थे तथा पेशवा का काम क्या होता था? संपूर्ण प्रशासन का पर्यवेक्षण और निरीक्षण करना। तथा इसमें दूसरे नंबर पे आते थे अमात्य। इसमें दूसरे नंबर पर आते थे अमात्य, जिनको हम मजूमदार भी कहते थे। अमात्य वित्त मंत्री होते थे। आप इसे याद देखिएगा, इस अष्ट प्रधान में दूसरे नंबर पे अमात्य होते थे तथा अमात्य को वित्त मंत्री कहा जाता था। तथा तीसरे नंबर पे कौन होता था अष्ट प्रधान में? तो तीसरे नंबर पर थे वाकयानवीस। आप याद रखिएगा, वाकयानवीस इस अष्ट प्रधान में तीसरे नंबर पर होते थे। तथा इनका काम क्या होता था? तो वाकयानवीस का काम होता था दरबारी कार्यों का रिकॉर्ड रखना। क्या काम होता था इनका? तो वाकयानवीस का काम होता था दरबारी कार्यों का रिकॉर्ड रखना। वहीं चौथे नंबर की बात करें अष्ट प्रधान में, तो चौथे नंबर पे अष्ट प्रधान में कौन आते थे? तो चिटनिस या सुरुनवीस। आप याद देखिएगा, चिटनिस, चिटनिस या इनको हम सुरूनवीस भी कहते थे। तथा इन चिटनिस का काम क्या होता था? तो पत्राचार विभाग इनके पास होता था। तो चिटनिस के पास पत्राचार विभाग होता था। पांचवें नंबर पे कौन आता था इसमें? तो पांचवें नंबर पर सेनापति आते थे। तो आप इसे याद देखिएगा। तथा छठवें नंबर पे कौन आता था? तो छठे नंबर पे आते थे दबीर या सुमंत। कौन आते थे? तो छठे नंबर पे आते थे दबीर या सुमंत। तथा इनका विभाग क्या होता था? तो विदेश विभाग इनके पास होता था। अगर हम सातवें नंबर की बात करें तो सातवें नंबर पर थे पंडित राव या दानाध्यक्ष। तथा पंडित राव का कार्य क्या होता था? तो धार्मिक मामलों में छत्रपति जी को सलाह देना। उसके बाद जो आठवां पद होता था उसमें होते थे कौन? तो आठवें नंबर पे आते थे न्यायाधीश। तथा न्यायाधीश का कार्य क्या होता था? तो न्याय विभाग का प्रमुख, मतलब जो न्यायाधीश होता था वह न्याय विभाग का प्रमुख होता था। तो, तो इस तरह मैंने आपको आठ जो अष्ट प्रधान थे शिवाजी महाराज के परिषद में, उनके बारे में मैंने आपको बता दिया है। इनके बारे में आप याद रखिएगा, यहाँ से लगातार प्रश्न पूछे जाते हैं। सबसे पहले आप याद रखिएगा, इसमें सबसे नंबर एक पे कौन आता था? तो इस अष्ट प्रधान में नंबर एक पे आता था पेशवा। तथा पेशवा का काम क्या होता था? संपूर्ण प्रशासन का पर्यवेक्षण और निरीक्षण करना। बढ़ते हैं हम अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न हमारा है, एक प्रकार का मराठा कर जिसमें संबंधित राज्य को अपने भू राजस्व का 25% देना पड़ता था। सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न।
तो एक प्रकार का मराठा कर था जिसका नाम था चौथ। आप याद देखिएगा, चौथ एक प्रकार का मराठा कर था जिसमें संबंधित राज्य को अपने भू राजस्व का पच्चीस प्रतिशत देना पड़ता था। तो ऑप्शन जो इसका ए है हमारा बिल्कुल सही है, आप इसे याद रखिएगा। अगला इंपॉर्टेंट प्रश्न हमारा है, मराठा साम्राज्य में संपूर्ण प्रशासन का पर्यवेक्षण और निरीक्षण करने वाला अधिकारी क्या कहलाता था? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न, मैंने आपको इसके बारे में बताया है। तो मराठा साम्राज्य में संपूर्ण प्रशासन का पर्यवेक्षण और निरीक्षण करने वाला अधिकारी कहलाता था पेशवा। यानी ऑप्शन जो ए है इस प्रश्न का हमारा बिल्कुल सही है। पेशवा का जो पद होता था अष्ट प्रधान में सबसे ऊंचा होता था। आप यहाँ देखिएगा, पेशवा का जो पद था वह अष्ट प्रधान में सबसे ऊपर था तथा पेशवा का काम क्या होता था? तो प्रशासन में पर्यवेक्षण और निरीक्षण का कार्य करना। तो ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न हमारा है, छत्रपति शिवाजी महाराज की मृत्यु कब हुई थी? सुपर इंपॉर्टेंट प्रश्न। तो छत्रपति शिवाजी महाराज की मृत्यु हुई थी 1680 ईस्वी में, यानी ऑप्शन बी इसका बिल्कुल सही है। 1680 ईस्वी में छत्रपति शिवाजी महाराज की मृत्यु हो गई थी। अगला प्रश्न हमारा है, सोलह ईस्वी में शिवाजी महाराज ने पुरंदर की संधि किसके साथ की थी? तो सोलह ईस्वी में जो पुरंदर की संधि की गई थी यह शिवाजी और मुगल सेनापति जय सिंह के बीच। तो आप इसे याद देखिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा जय सिंह। यानी जो मुगल सेनापति था जय सिंह और शिवाजी महाराज के मध्य पुरंदर की संधि की गई थी वर्ष सोलह ईस्वी में। तो ऑप्शन इसका बी बिल्कुल सही है, छत्रपति शिवाजी महाराज और मुगल सेनापति जय सिंह के मध्य पुरंदर की संधि हुई थी सोलह ईस्वी में। तो आप इसे याद रखिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे हमने टोटल तेरह सबसे बेहतरीन प्रश्नों को कवर कर लिया है जो कि छत्रपति शिवाजी महाराज के मतलब छत्रपति शिवाजी महाराज से संबंधित है, जो प्रीवियस एग्जाम में पूछे गए हैं। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.